उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती, अगर जिद हो जीतने की तो हार भी हरा नहीं सकती।
Audio Jungle.
जय हिंद। आज अपने पढ़ेंगे capstan और turret lathe के बारे में कि capstan और turret lathe क्या है। तो capstan और turret lathe जो है वो lathe मशीन का ही एक मॉडिफिकेशन है। तो lathe मशीन में एक साइड हेड स्टॉक होता है, दूसरी साइड टेल स्टॉक। तो टेल स्टॉक को हटा के उसकी जगह हेक्सागोनल ट्रेट हेड लगा देते हैं, तो उसको बोलते हैं capstan या turret lathe. तो हेक्सागोनल ट्रेट हेड क्या है? हेक्सागोनल ट्रेट हेड एक हेक्सागोनल शेप का टूल होल्डर है जिसमें एक साथ छह टूल होल्ड कर सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच और छह टूल होल्ड कर सकते हैं, यानी ज़्यादा अमाउंट में टूल होल्ड कर सकते हैं। तो टेल स्टॉक को lathe मशीन से हटाते हैं और उसकी जगह हेक्सागोनल ट्रेट हेड लगा देते हैं, तो उसको capstan lathe या फिर turret lathe. अब दो, ये दोनों अलग अलग प्रकार की होती है, capstan अलग है, ट्रेट अलग है, जिसका डिफरेंस क्या है दोनों में वो भी हम समझेंगे। तो अब जब lathe मशीन से काम चल रहा था तो capstan lathe और turret lathe की जरूरत क्यों पड़ी? तो जो हम मान लो कि हमारे पास एक जॉब है और इस पे जॉब पे कई ऑपरेशन करने हैं, एक से ज़्यादा ऑपरेशन करने हैं, तो हमें बार बार मैनुअली टूल चेंज करना पड़ रहा था, है ना। तो जो इसमें क्या है, हेक्सागोनल जब हम ट्रेट हेड लगाते हैं तो इसमें एक साथ छह टूल होल्ड कर लेते हैं और जैसे जैसे हमें ऑपरेशन करना होता है एक टूल ऑपरेशन करता है, उसके बाद में ऑटोमेटिक टूल चेंज होता है। अब वो कैसे होता है वो हम सारी चीज़ देखेंगे। तो इससे पहले एक चीज़ और जान लेते हैं कि जो lathe मशीन है उसको center lathe या Engine lathe क्यों कहते हैं। तो center lathe या Engine lathe इसलिए कहते हैं क्योंकि एक साइड lathe में होता है हेड स्टॉक और दूसरी साइड होता है टेल स्टॉक। तो हेड स्टॉक के साइड जो सेंटर होता है, एक साइड होता है हेड स्टॉक, यहाँ मैं बना देता हूँ हेड स्टॉक, यह है हेड स्टॉक। हेड स्टॉक से निकला होता है एक स्पिंडल, एक रोड है और उसको बोलते हैं हम स्पिंडल, और ये है चक, और चक में माउंट रहती है हमारी जॉब। तो यहाँ पे जो सेंटर है इसको हम बोलते हैं लाइव सेंटर, लाइव सेंटर। और जो टेल, टेल स्टॉक के साइड में जो सेंटर होता है उसको क्या बोलते हैं, डेड सेंटर, इसको बोलते हैं डेड सेंटर। तो जो वर्क पीस होता है उसको लाइव सेंटर और डेड सेंटर के बीच में होल्ड करते हैं, इसलिए इस मशीन को, यानी इस मशीन किसको, lathe मशीन को, lathe मशीन को क्या कहते हैं, center lathe भी कहते हैं। जब ये मशीन बनी थी तब इसको Engine पे चलाते थे, इसीलिए इसी मशीन को Engine lathe भी कहते हैं, Engine lathe भी कहते हैं। तो आप कई जगह देखा होगा कि center lathe और capstan lathe में अंतर बताइए, center lathe capstan और turret lathe में अंतर बताइए। तो center lathe से कंफ्यूज मत होना, center lathe ये मशीन होती है जिसको हम नॉर्मली lathe भी कह देते हैं और वही Engine lathe होती है। तो अब capstan lathe कैसे होता है उसका कंस्ट्रक्शन हम देखते हैं। तो capstan lathe कैसे बनी होती है, स्टार्टिंग में हम उसका डायग्राम बनाते हैं पूरा, इससे आप ड्रॉ करना भी सीख जाएंगे। तो यहाँ पे उसकी बनी हुई है लेग, capstan lathe में यहाँ लेग होती है और एक लेग यहाँ बना लेते हैं अपन। ये जो लेग है ये कास्ट आयरन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? कास्ट आयरन की।
इसको कास्ट आयरन का क्यों बनाया जाता है? कास्ट आयरन का इसलिए बनाया जाता है क्योंकि जो कास्ट आयरन है इसकी एक तो जो लोड वीयरिंग कैपेसिटी है वो ज़्यादा होती है, क्योंकि मशीन जो है बहुत पार्ट होते हैं, वो बहुत हेवी पार्ट होते हैं, तो एक लोड वीयरिंग कैपेसिटी ज़्यादा होनी चाहिए, ऐसे मटेरियल का यूज करते हैं तो वो होता है कास्ट आयरन, तो इसलिए कास्ट आयरन का यूज करते हैं। दूसरा, जब मशीन चलेगी तो वाइब्रेशंस होंगे, तो वाइब्रेशंस को एब्जॉर्ब अच्छी तरह से करता है कास्ट आयरन, इसीलिए इसको कास्ट आयरन का बनाते हैं। इसके ऊपर लगी होती है ट्रे, इसके ऊपर लगी हुई है ट्रे, और ट्रे के ऊपर यहाँ पे इसके बाद में इसका बना होता है बेड, ये पूरा इस प्रकार से। तो ये है बेड। अब बेड के ऊपर यहाँ पे इस कॉर्नर पे क्या होता है, हेड स्टॉक। थोड़ा छोटा बना लेते हैं इसको। यहाँ पे बना हुआ है हेड स्टॉक। हेड स्टॉक से एक रोड निकली रहती है जिसको बोलते हैं हम स्पिंडल, और स्पिंडल के आगे माउंट रहता है चक, स्पिंडल के आगे माउंट रहता है चक, और चक के अंदर होल्ड रहती है जॉब, चक के अंदर होल्ड रहती है जॉब। ये इसका सेंटर है, इसको आगे बढ़ा देता हूं मैं। ये है स्पिंडल, ये है चक। अब ये दो प्रकार का हो सकता है, हो सकता है ये थ्री जा हो, हो सकता है फोर जा। थ्री जा और फोर जा क्या होते हैं ये मैंने प्रीवियस वीडियो में बता दिया है। थ्री जा जो चक है इसको सेल्फ सेंटरिंग या यूनिवर्सल चक कहते हैं, क्योंकि जब हम इस जॉब इसके अंदर लगा के जब इसको कसते हैं तो एक साइड की लगाने पर तीनों जा एक साथ मूव होती है, इसलिए इसको सेल्फ सेंटरिंग कहते हैं, क्योंकि ये इसको तीनों जा एक साथ मूव होंगी तो इसको सेंटर पे कस लेगी, ये जो जॉब है इसको सेंटर पे क्लैंप करेगी, इसलिए इसको यूनिवर्सल या सेल्फ सेंटरिंग चक कहते हैं। और फोर जा में अलग अलग जा अलग अलग मूव होती है। तो यहाँ पे जॉब लगी हुई है। इसके बाद में अब जो lathe होती थी center lathe या Engine lathe, उसमें यहाँ पे टेल स्टॉक था। अब हम टेल स्टॉक को हटा देंगे, उसकी जगह हम क्या लगा देंगे, हेक्सागोनल ट्रेट हेड। लेकिन capstan lathe के अंदर क्या होता है, capstan lathe के अंदर क्या होता है, जो हेक्सागोनल ट्रेट हेड है वो पहले तो सैडल लगा होता है, यहाँ पे ये लगा हुआ है सैडल, सैडल के ऊपर एक लगी होती है रैम, सैडल के ऊपर लगी होती है रैम, और रैम के ऊपर माउंट रहता है हेक्सागोनल ट्रेट हेड, इसके ऊपर माउंट रहता है हेक्सागोनल ट्रेट हेड। जो टूल की पोजीशन है वो इसके बिल्कुल सेंटर के सीध में रहती है। तो ये है सैडल, सैडल के ऊपर लगी होती है रैम और उसके ऊपर लगा होता है हेक्सागोनल ट्रेट हेड।
तो अब देखो सैडल, सैडल के ऊपर रैम, रैम के ऊपर हेक्सागोनल ट्रेट हेड। तो मेन मॉडिफिकेशन क्या था, टेल स्टॉक को हटाओ, हेक्सागोनल ट्रेट हेड लगाओ। तो हेक्सागोनल ट्रेट हेड लगा दिया। अब ये हेक्सागोनल ट्रेट हेड एक्चुअल में किसके ऊपर माउंट है, रैम के ऊपर। रैम के ऊपर माउंट होने के कारण capstan lathe को एक और नाम से जानते हैं, क्या, ram type lathe, ram type lathe, क्योंकि रैम के ऊपर हेक्सागोनल ट्रेट हेड है। तो स्टार्टिंग में सैडल, फिर रैम, फिर हेक्सागोनल ट्रेट हेड। तो हमने देखा था कि जो lathe मशीन होती है उसके बीच में यहाँ पे भी एक कैरिएज लगा होता है, जहाँ पे एक ऊपर उसके टूल भी लगा होता है। तो ये है कैरिएज। तो कैरिएज जो है यहाँ पे, ये जो कैरिएज है यहाँ पे ऊपर इसे ये एच शेप का दिखता है, तो इस पूरे को एक और नाम से जानते हैं। कैरिएज तो पूरा होता है, टूल वगैरह सब चीज़ें, सारी चीज़ मिला के कैरिएज बोलते हैं। कैरिएज का मतलब है जो कैरी कर रहा है, पूरी चीज़ को जो कैरी कर रहा है। लेकिन इसको एक नाम और से भी जानते हैं, सैडल भी कह देते हैं। ये जो आपको फ्रंट पोर्शन दिख रहा है, है ना, इसमें क्या है, अलग अलग लीवर्स लगे होते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए, उसको एप्रन भी बोलते हैं, ठीक है। तो इसके ऊपर क्या है, यहाँ पे capstan lathe के अंदर यहाँ पे लगा होता है compound cross slide, cross slide, cross slide. Cross slide का काम क्या है, क्रॉस स्लाइड का काम है कि यहाँ पे मान लो बेड है और हमें मूवमेंट करवाना है कुछ ऐसे, टूल का मूवमेंट कुछ ऐसे करवाना है, यानी इसके परपेंडिकुलर करवाना है बेड के, तो हम क्रॉस स्लाइड का यूज करते हैं। और कैरिएज क्या है, कैरिएज जो है इसको आगे पीछे मोशन करवाएगा, यानी हेड स्टॉक की तरफ या फिर जो ये हेक्सागोनल ट्रेट हेड है इसकी तरफ ऐसे मोशन करवाएगा, और क्रॉस स्लाइड इसको क्रॉस मोशन करवाएगा। अब क्रॉस स्लाइड के ऊपर यहाँ पे हमारा टूल पोस्ट लगा होता है जिसके अंदर हमारा टूल लगा होता है। अब ये जो टूल पोस्ट है ये रेक्टेंगल से, ये स्क्वायर शेप का होता है, इसमें एक साथ चार टूल होल्ड कर सकते हैं। एक साथ कितने टूल, एक साथ हम चार टूल होल्ड कर सकते हैं, यानी एक दो तीन चार। लेकिन इसको हम मैनुअली, अगर हमें एक टूल को यूज कर लिया, दूसरा टूल यूज करना है, तो मैनुअली इसको क्या करना पड़ता है, चेंज करना पड़ता है। और यहाँ पे एक साथ छह टूल होल्ड, तो यहाँ हो गए छह टूल होल्ड, यहाँ हो गए चार, छह और चार दस। तो ये जो क्रॉस स्लाइड है इसके जस्ट उधर साइड यानी रियर साइड में एक ऐसा ही टूल पोस्ट और लगा होता है, चार उसमें होल्ड कर सकते हैं। तो टोटल हम चौदह टूल को होल्ड कर सकते हैं capstan lathe के अंदर, यानी एक साथ इतने टूल होल्ड कर सकते हैं, इसलिए हमें बार बार टूल चेंज करने की जरूरत नहीं है। जिसके कारण क्या है कि एक जॉब के ऊपर जितने ऑपरेशन करने हैं हम एक साथ परफॉर्म कर सकते हैं, इससे हमारा टाइम कंजम्पशन है वो कम हो जाता है। इसीलिए इस मशीन को क्या हम बोलते हैं, इस मशी-, इन मशीनों को, ये जो capstan और turret lathe है, इन दोनों को हम कहते हैं medium production machine.
मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, एक होती है मीडियम प्रोडक्शन मशीन, एक होती है स्लो प्रोडक्शन मशीन और एक होती है फास्ट, फास्टर। तो जो स्लो प्रोडक्शन मशीन है, जो हमने पहले lathe मशीन पढ़ी थी, उसमें क्या है, एक अगर वर्क पीस है उसके ऊपर ऑपरेशन करने हैं एक या एक से ज़्यादा, तो हमें क्या है, यदि हमें दो ऑपरेशन करने हैं, मान लो उस पर दो ही ऑपरेशन करने हैं, तो पहले एक ऑपरेशन करो, फिर टूल चेंज करो, फिर ऑपरेशन करो, तो वो टाइम कंज्यूम होता था, वो धीरे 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 उस पर ऑपरेशन होते थे, क्योंकि एक ऑपरेशन करो उसके बाद में टूल चेंज करो, फिर दूसरा ऑपरेशन करो, तो वर्क जो हमें जिस वर्क पीस पे हम काम कर रहे हैं तो जॉब बनाने में हमें टाइम लगता था, तो उसको बोलते हैं स्लो प्रोडक्शन, क्योंकि वो धीरे चलती थी तो स्लो प्रोडक्शन। और उसके बाद में थोड़ी स्पीड बढ़ गई तो हो गया मीडियम प्रोडक्शन, यानी इसमें प्रोडक्शन रेट जो है वो बढ़ गई है। और फास्टर प्रोडक्शन कौन सी हो जाएगी, सीएनसी, ये फुली ऑटोमेटिक होती है और इसमें जो प्रोडक्शन रेट है वो बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इसको बोलते हैं फास्टर। तो फास्टर, मीडियम और स्लो। तो capstan और turret lathe को किस में रखा है, मीडियम प्रोडक्शन में। आप एक चीज़ और भी देखो, अभी क्या है इसमें, यहाँ पे सैडल लगा है और सैडल जो है वो मूव होगी, यहाँ पे एक लीवर लगा होता है, तो जब इसको मूव करते हैं तो ये सैडल जो है रेम और हेक्सागोनल ट्रेड हेड के साथ आगे आती है, अपना ऑपरेशन परफॉर्म करती है। जब ये वापस पीछे जाता है तो ये ऑटोमेटिक ये टूल को चेंज कर देता है। पहले कोई और टूल ऑपरेशन कर रहा था, फिर ये ऑटोमेटिक चेंज होगा, जब ये पीछे जाएगी तो ये चेंज हो जाएगा एक टूल, दूसरा टूल इसके फ्रंट में आ जाएगा। तो इस इसीलिए इन मशीनों को हम क्या बोलते हैं, semi automatic, semi automatic, semi automatic machine भी बोलते हैं। तो अब हम देख लेते हैं कि turret lathe क्या है। तो capstan और turret lathe में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, हल्का सा डिफरेंस है। और वो क्या है, तो turret lathe होती है उसके अंदर सैडल होता है और हेक्सागोनल ट्रेट हेड होता है, और बीच में से इस रैम को हटा देते हैं, बीच में से इस रैम को हटा देते हैं, और जो सैडल के ऊपर डायरेक्ट माउंट रहता है हमारा hexagonal turret head, hexagonal turret head direct mount रहता है सैडल के ऊपर, यहाँ पे लगा रहता है। यानी यदि सैडल, सैडल के ऊपर रेम और रेम के ऊपर हेक्सागोनल ट्रेट हेड है तो वो होगी capstan lathe, और यदि सैडल उसके ऊपर डायरेक्ट माउंट है हेक्सागोनल ट्रेट हेड तो उसको बोलते हैं हम turret lathe. तो इसको हम क्या बोलेंगे, turret lathe. तो turret lathe में आप देख रहे हो कि सैडल के ऊपर डायरेक्ट माउंट है हेक्सागोनल ट्रेट हेड, तो इसको एक और नाम से भी देख सकते हैं, क्या, सैडल टाइप, सैडल टाइप lathe, यानी इसको सैडल टाइप lathe बोलते हैं। और capstan lathe में रैम थी तो इसको रैम टाइप बोल दिया था, इसमें सैडल है तो सैडल टाइप बोल दिया। तो दोनों में डिफरेंस क्या है? सबसे बड़ा डिफरेंस यही है कि जो हेक्सागोनल टरेट हेड है वो सैडल पे लगा होता है capstan lathe के अंदर, उसके ऊपर फिर रैम होती है, फिर हेक्सागोनल टरेट हेड होता है। और turret lathe के अंदर क्या होता है, सैडल और सैडल पे डायरेक्ट माउंट रहता है हेक्सागोनल टरेट हेड। इसमें एक साथ छह टूल होल्ड कर सकते हैं। तो आप और फिर इसमें और भी डिफरेंस होता है। अब और डिफरेंस क्या है, सबसे बड़ा डिफरेंस तो यही है। और और डिफरेंस क्या है, जो हमारी capstan lathe होती है। अब हम एक साइड में इसके सारे डिफरेंस देखते हैं। जो capstan lathe है, यहाँ पे capstan lathe और यहाँ turret lathe. तो capstan lathe में एक तो इसमें रैम होती है capstan lathe में, turret lathe में डायरेक्ट सैडल पे माउंट रहता है। दूसरा, capstan lathe जो है वो बहुत ही हल्की मशीन होती है, यानी ज़्यादा वेट नहीं होता है उसका, तो उसको बोलते हैं लाइट वेट। लाइट वेट यानी इसका लाइट वेट होता है। और जो turret lathe है ये कंस्ट्रक्शन इसका काफ़ी हेवी होता है, तो इसको बोलते हैं हेवी वेट। हेवी वेट होता है, इसका हेवी वेट होता है। तो जो capstan lathe थी, capstan lathe के अंदर जो वर्क पीस है या जो जॉब है वो छोटी जॉब पे काम होता है, ज़्यादा बड़ी जॉब काम में नहीं लेते हम, छोटी जॉब पे काम करते हैं, है ना। तो इसको क्या बोल सकते हैं हम कि ये शॉर्टर जॉब पे काम करता है, शॉर्टर वर्क पीस पे काम करता है। और इस पे हम बड़े वर्क पीस पे भी काम ले सकते हैं इसको, यानी इसको बोल सकते हैं larger work piece, larger work piece पे काम करती है। और इसमें कुछ छोटे छोटे डिफरेंस और भी होते हैं, तो लेकिन मेजर मेजर डिफरेंस जो है वो यही है। तो Engine lathe और capstan और turret lathe में भी अंतर होता है। अंतर ये है कि Engine lathe के अंदर यहाँ क्या था, टेल स्टॉक था, इसमें हटा के हेक्सागोनल टरेट हेड लगा दिया। दूसरा, वो टाइम उसमें कंज्यूम ज़्यादा होता था, इसमें टाइम कंज्यूमिंग कम है। उसमें एक साथ कम टूल होल्ड कर सकते थे, इसमें एक साथ टूल ज़्यादा होल्ड कर सकते हैं। और क्या है, आ, इसमें मैनुअली टूल चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसमें हमें मैनुअली टूल चेंज करना पड़ता था। इसमें क्या होता है, यहाँ पे जो छः छः टूल लगे हैं वो ऑटोमेटिक चेंज होते रहते हैं, जब ये पीछे जाएगा तो चेंज होता है। इसमें एक चीज़ और भी होती है, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक फीड रोड लगी होती है जो इसको मोशन करवाएगी। यहाँ पे एक फीड रोड लगी होती है जो इसको मोशन करवाएगी, और इसको भी मोशन देने के लिए फीड रोड लगी होती है, और उसके ऊपर थ्रेड कटी होती है ताकि इसको मोशन मिल जाए। जब हेड स्टॉक चलेगा तो हेड स्टॉक में भी देखो, आपको एक और बताता हूँ कि हेड स्टॉक जो है इसमें ये भी अलग अलग टाइप के होते हैं कि हेड स्टॉक के अंदर कई बार गियर लगे होते हैं, कईयों में कईयों में पुली का यूज किया जाता है। क्यों? क्योंकि हमें स्पिंडल की स्पीड जो है वो डिक्रीज या इंक्रीज करने की ज़रूरत पड़ती है, कम ज़्यादा करने की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे लीवर भी लगा होता है, यहाँ पे एक लीवर लगा होता है जो इसको क्या करता है, स्पीड को कम ज़्यादा करना, इंगेज डिसंगेज करना, ये काम करता है। तो इसी की हेल्प से आगे फिर ये चलता है हमारा फीड रोड।
इसको बोलते हैं फीड रोड। तो आपको एक चीज़ समझ में आई होगी कि इसमें हम ज़्यादा टूल होल्ड कर सकते हैं, Engine lathe में कम टूल होल्ड कर सकते थे, इसीलिए capstan lathe और turret lathe ना पड़ा, क्योंकि बार बार मैनुअली टूल चेंज करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। एक साथ अगर आपको सेम सेम प्रोडक्ट ज़्यादा अमाउंट में बनाने हैं तो भी दिक्कत थी, इसीलिए capstan और turret lathe है वो ज़रूरी थी। इसके बाद में अभी सीएनसी आ गई है तो वो और ज़्यादा ऑटोमेटिक है, ये तो फिर भी सेमी ऑटोमेटिक थी, लेकिन फिर भी आज ये यूज होती है capstan और turret lathe, और दोनों में अंतर भी हमने देख लिया है। आई होप आपको समझ में आया होगा। आ, इसकी जो pdf है इसका कंस्ट्रक्शन तो सेम lathe मशीन की तरह ही है, बाकी इतनी चीज़ अलग है। तो इसकी डेफिनेशंस है जो भी आ, इसके पार्ट्स की वो आपको pdf में मिल जाएगी। और pdf तो आपको पता है कि जो टेलीग्राम का लिंक है उसमें जाइए और Telegram group ज्वाइन करो, वहाँ पे आपको मिलेगा। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलेंगे अगली class में। जय हिंद।
Audio Jungle.